दोस्तों नमस्कार, कैसे हैं आप लोग? मैं आशा करता हूं कि आप लोग अच्छे होंगे। और आज हम लोग क्लास टेंथ मैथ के प्रश्नावली छह दशमलव पाँच के प्रश्न संख्या बारह को सॉल्व करेंगे। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो एक लाइक कर दीजिएगा और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पे क्लिक कर लीजिएगा, जिससे हर आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको समय समय पर मिलती रहेगी। तो आइए वीडियो शुरू करते हैं। प्रश्न संख्या बारह है, दो खंभे जिनकी ऊंचाइयां छह मीटर और ग्यारह मीटर है तथा इस समतल भूमि पर खड़े हैं, यदि इनके ऊपरी सिरों के बीच की दूरी बारह मीटर है तो इनके ऊपरी सिरों के बीच की दूरी ज्ञात कीजिए। देखिए यहाँ पर ऊपरी सिरों और यहाँ पर भी है ऊपरी सिरों, मतलब ये कि यहाँ पर क्या होना चाहिए, यहाँ पर होना चाहिए था यदि इनके आधारों के बीच की दूरी बारह मीटर है तो इनके ऊपरी सिरों के बीच की दूरी ज्ञात कीजिए, ये होना चाहिए था। ठीक है, तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, आधारों के बीच की दूरी। ठीक, तो सबसे पहले हम लोग क्या करेंगे, प्रश्न के हिसाब से एक आकृति तैयार करेंगे और फिर उसको सॉल्व करेंगे। ठीक है, तो यहाँ पर दो खंभा है, एक छह मीटर और एक ग्यारह मीटर का, ठीक, और ये समतल भूमि पर खड़े हैं। तो सबसे पहले हम लोग क्या कर लेंगे, एक समतल भूमि बना लेंगे कुछ इस तरीके से। चलिए यहाँ पर हम क्या करते हैं, एक समतल भूमि बना लेते हैं। ठीक है, इसके बाद दो खंभा है, एक छह मीटर का, तो यहाँ पे कर देते हैं छह मीटर और इधर है ग्यारह मीटर, तो इसको थोड़ा सा ऊपर कर देते हैं, ये हो जाएगा ग्यारह मीटर। ठीक है, लिख देते हैं छह मीटर और ये है ग्यारह मीटर, और इसके आधार के बीच की दूरी कितना है, बारह मीटर, तो यहाँ हो जाएगा बारह मीटर। ठीक, हमें ज्ञात करना है ऊपरी सिरों के बीच की दूरी, ठीक है, यानी कि यहां से यहां तक की दूरी। तो इसके लिए क्या करेंगे, इसको मिला देंगे, ये हमें ज्ञात करना है। ठीक है, अब इसके लिए हम लोग क्या करेंगे कि यहां से इस पर एक लंब डालेंगे इस तरीके से, ठीक, और जब लंब है तो क्या हो जाएगा, नब्बे डिग्री का, ये हो जाएगा नब्बे डिग्री का। ठीक, अब हमारे पास ये त्रिभुज बन रहा है, इसका नाम दे देते हैं ए बी सी डी और इस पॉइंट का नाम दे देते हैं ई। ठीक है, अब ये जो ग्यारह मीटर है, ए से बी की दूरी है, ठीक, और यहां से यहां तक की दूरी कितना है, छह मीटर। ठीक है, तो ये दूरी कितना हो जाएगा, तो ग्यारह में से छह मीटर घटा देंगे तो कितना आ जाएगा, पांच मीटर। तो इसको कर लिख देंगे यहाँ पे पांच मीटर। ठीक है, ये हो गया। अब डी से बी की दूरी है बारह मीटर, तो सी से ई की दूरी भी हो जाएगा कितना, बारह मीटर। ठीक, इस प्रकार हमारे पास एक समकोण त्रिभुज बन रहा है सी ई ए या ए ई सी, जिसमें लंब पता है पांच मीटर, आधार पता है बारह मीटर, हमें ज्ञात करना है कर्ण यानी कि ए सी। ठीक है, आइए इस चीज को पहले लिख लेते हैं। तो लिखेंगे हल मान लिया कि, मान लिया कि ए बी बराबर ग्यारह मीटर और सी डी बराबर छः मीटर, दो खंभे इस प्रकार है कि बी डी बारह मीटर है कि बी डी बराबर बारह मीटर। ठीक है, अब हमने क्या किया, सी ई लंब डाला ए बी पर, तो यहाँ लिखेंगे सी ई लंब ए बी खींचा और ए से सी को मिलाया, ए सी को मिलाया। ठीक है, इसलिए सी ई क्या हो जाएगा, बारह मीटर हो जाएगा, इसके बराबर बी डी के बराबर, इसलिए सी ई बराबर बी डी बराबर कितना, बारह मीटर। और ए ई बराबर कितना है, पाँच मीटर। कैसे आया, हमने ए बी में से सी डी को घटाया, ए बी माइनस, हमें घटाना चाहिए था बी ई को, है ना, तो बी ई किसके बराबर है, सी डी के बराबर है, तो यहाँ पहले लिख लेते हैं बी ई को घटाया और बी ई जो है सी डी के बराबर है, तो A B minus C D. ठीक है, कारण दे देंगे चूंकि बी ई बराबर किसके, सी डी के। ठीक है, एक, एक कारण हो गया। अब देखिए ए बी कितना है, ग्यारह मीटर माइनस सी डी कितना है, छः मीटर, घटाएंगे तो ये आ जाएगा पाँच मीटर, जो कि यहाँ आया था। अब समकोण त्रिभुज ए ई सी में, अब समकोण त्रिभुज ए ई सी में पाइथागोरस प्रमेय से, पाइथागोरस प्रमेय क्या कहता है, पाइथागोरस प्रमेय कहता है कि एक समकोण त्रिभुज में कर्ण का वर्ग अन्य दो भुजाओं के वर्गों के योग के बराबर होता है। ठीक है, यहाँ हो जाएगा एसी का वर्ग, क्या हो जाएगा, एसी का वर्ग बराबर एई का वर्ग प्लस सीई का वर्ग। तो एई कितना है, पाँच मीटर, तो ये हो जाएगा पाँच का वर्ग प्लस सीई कितना है, बारह मीटर, तो ये हो जाएगा बारह का वर्ग। पाँच पच्चे क्या होगा, पच्चीस प्लस बारह में बारह से गुना करेंगे तो ये हो जाएगा एक सौ चवालीस। अब दोनों को जोड़ देंगे, पाँच चार नौ, चार और दो छः और एक, एक सौ उनहत्तर, क्या आया, एसी का वर्ग।
ठीक है, और वर्ग हटाएंगे तो इसे क्या करेंगे, वर्गमूल करेंगे, तो ए सी बराबर क्या हो जाएगा, अंडर रूट एक सौ उनहत्तर, और जब हम इसको रूट से बाहर करेंगे तो आ जाएगा तेरह मीटर। ठीक है, अतः दो खंभों के शीर्षों के बीच की दूरी कितना है, तेरह मीटर है, और यही हो जाएगा इसका आंसर। दोस्तों मैं उम्मीद करता हूं कि आपको ये सवाल समझ में आ गया होगा। अगर किसी प्रकार का कोई डाउट हो तो आप हमें कमेंट कर सकते हैं, और इससे पहले का वीडियो आप लोगों ने नहीं देखा है तो unlock study के प्लेलिस्ट में या नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाकर इससे पहले का सारा वीडियो देख सकते हैं। फिर मिलते हैं एक और वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।